नमस्कार साथियों अगर आप एक CAC विये लिए अगर आगरिक सुविदा के अंदर संचाला कें या फिर आप UTI Paint Card Agency पर काम करते हैं जहां आपको UTI Paint Card Portal के माइदम से एक नए Paint Card के लिए आविदन करते हैं तो ये वीडियो बिलकुल आपके लिए इस वीडियो में मैं आपको बता हुआ किस तरह के साथ पेंट कार्ट फोम की PDF मना सकते हो यानि कि जब हम पेंट कार्ट के लिए आविदन करते हैं और पेंट करते हैं जब हम पिनिट आउट करते हैं उस फोम को तो उसकी supported document के साथ हमें PDF बना के upload करनी होती है साथ ही मैं आपको बता हुआ कि इस तरीके सब 30 के में के कम का photo बना सकते हो और 60 के में के कम का signature बना सकते हो जो required 300 dpi और 600 dpi में होता है चलिए सीधे वीडियो को शुरू कर लेते हैं एक छोटी से गुजारी इस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नहें तो हमारे इस चैनल को subscribe जरूर कीजेगा ताकि आपको हमारी हर नए वीडियो की notification जो हो मिलती रहे चलिए आपको मैं सीधे बाता हूँ सबसे पहले आपको pdf किस तरीके से बनाएंगे तो आपको मैं jpg to pdf करने के लिए आपको i love pdf की एक website है बड़ी ही श्यांदार website है इसको मैं कई बार यूज कर चुका हूँ इसको आपको open कर लेना है और इस website को जैसे open करते हो यहां आपको convert pdf का option आएगा इस पर आपको jpg to pdf पर click कर देना है उसके बाद select jpg images यानि कि जितनी भी images आप चाहते हो उनको select कर लेना है आप 1,2,3,4,5 जो भी चाहते हो सारी select कर लेना है चले यहां पर हम select कर लेते हैं 1,2,3,2 तो हमारे pen card के 4 में और एक supported document में आधार काड़ है इसको मैं आपको open करके दिखाता हूँ और इसको open करने के बाद यहां पर 3 चीज़े आ चुकी है चाहो तो और भी यहां से add कर सकते हूँ यह portrait mode में है और margin नहीं है इसका बस हमें यहां पर यह select करकर रखना है और उसके बाद convert to pdf पर click कर देना है तीनो फाइल हमारा upload हो चुका है और converting images to pdf बड़ा ही आसान बहुत fast कर दिया है इसने और उसके बाद इसको download pdf पर हमें click कर देना है download pdf पर हम click करते हैं तो यह हमारी pdf file download हो चुकी है इसको जरा में open कर दता हूँ इसको में open करता हूँ जैसे तो हमारा जो pdf file यह देखें यहाँ पर मेरा आदार कड़ आ चुका है यह pen card का form and again एक और pen card का form तीनो डाग्युमेंट्स जो है मेरे pdf file के अंदर आ चुके है अब मैं आपको दिखाँ हूँ cropping tool का भी उस कैसे करेंगे photo और signature बनाने के लिए तो आपको एक एंदर नाम से एक website है जिसका मैं description में link दे दिया हूँ उस पर click करके directly आप website पर आजाएए website पर आते हो तो यहाँ आपको जो है इस website पर UTI cropping tool का option मिल जाएगा जहाँ आपको cropping tool में photo बनाना और signature बनाने का option आजाएगा यह बिलकुल UTI के लिए ही है जहाँ आपको 200 बाई 213 बाई 213 और 300 dpi में photo 400 बाई 200 में 600 dpi में आपको signature बनाने को मिल जाएगा आपको बड़े ही आसानी से बना सकते हो बस आपको choose file पर click करना है choose file पर click करने के बाद जिस भी आप photo को बनाना चाहते हो उस photo को यहाँ पर upload करना है upload करने के बाद select किया select करने के बाद इसको open कीजे open करने के बाद इसको get photo पर click कर दीजे बस बड़ा ही आसानी से आपका photo इधर download हो जाएगा इसी प्रकार से sign की file को choose कर लेना है उस file को upload करने के बाद यहाँ पर get signature पर click कर दोगे तो आपका signature भी यहाँ से download हो जाएगा बड़े आसानी से आप तीनों चीज़ों को यहाँ पर करके इसको pen card के form में upload करके आप आवेदन कर सकते हो आशा करता हूँ आपको यह वीडियो में दीवी जानकर यह अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजएगा वीडियो को आखरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम